नमस्कार जी, नमस्कार, कैसे हैं आप सब? आई होप बिल्कुल बढ़िया चंगे होंगे। एंड ये Part 2 है उस वीडियो का जो हमने शुरुआत की थी जिसकी कल Promo voiceover. तो कल हमने सीखा था कि Promo voiceover इंग्लिश में हम कैसे रिकॉर्ड करेंगे। अगर आपने अभी तक वो वीडियो नहीं देखी तो बहुत गलत बात है, आप उस वीडियो को देखिए, आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब Part 2 में हम लोग सीखने वाले हैं कि उसी का हिंदी वर्जन हम कैसे बनाते हैं, एज वेल एज उसे हम edit कैसे करते हैं Audacity में, और उसके साथ साथ म्यूजिक वगैरह का उसमें सामान अगर डालना हो तो कैसे डालेंगे। तो पूरा फुल फ्लेज एक, यानी कि हम voiceover तैयार कर रहे हैं बढ़िया सा with background music as well. तो my name is Himanshu Khanna, welcome back. And अगर आप इस चैनल पर नए हैं, पहली बार मुझे देख रहे हैं, तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, क्योंकि आपको बहुत सारी voiceover रिलेटेड इन्फॉर्मेशन मिलेगी और मिल भी चुकी है। तो यानी आप पिछली वीडियोस देख सकते हैं, माइक ऑन सेशंस हैं, जनरल voiceover रिलेटेड बातें हैं, इंटरव्यूज हैं, बहुत कुछ है। तो चलिए आज की वीडियो को शुरू करते हैं फटाफट। अब हिंदी वाला, अगर हम हिंदी वाले voiceover पे ध्यान दें, आपकी स्क्रीन पर दिख रहा होगा। इसकी शुरुआत तो हालांकि हमने कल कर ली थी, बट शुरू से शुरू करते हैं, ठीक है। तो हमारी पहली लाइन कहती है कि एवरेस्ट की चढ़ाई कैसी लगती है। याद है कैसे करना है? थोड़ा सा इसमें मैं आवाज को भारी करूंगा। एवरेस्ट की चढ़ाई, एवरेस्ट, एवरेस्ट की चढ़ाई, एवरेस्ट की चढ़ाई कैसी लगती है। अब थोड़ा सा इसमें जोश लाते हैं। एवरेस्ट, एवरेस्ट की चढ़ाई कैसी लगती है, एवरेस्ट की चढ़ाई कैसी लगती है। इस तरह से इसको कर सकते हैं। एवरेस्ट की चढ़ाई कैसी लगती है, बिल्कुल ऐसी, बिल्कुल ऐसी जैसे सिर्फ एक सांस भरकर चढ़नी पड़े सौ सीढ़ियां। प्रोमो में आपके पास थोड़ा सा लिबर्टी ये होती है कि आप पॉज वगैरह ले सकते हैं, थोड़ा सा लंबा पॉज रख सकते हैं वो इंपैक्ट डालने के लिए। बिल्कुल ऐसे, बिल्कुल, बिल्कुल ऐसे जैसे सिर्फ एक सांस भरकर चढ़नी पड़े सौ सीढ़ियां। बिल्कुल ऐसी जैसे सिर्फ एक सांस भरकर चढ़नी पड़े सौ सीढ़ियां। हाथों का इस्तेमाल करिएगा। ऊपर से गला देने, ऊपर से गला देने वाली बर्फ, पानी की कमी और ठंड से जूझता शरीर। शायद मति भ्रम भी हो जाए। आखिर क्यों है, आखिर क्यों है पांच शौकिया पर्वतारोही ये सब करने को तैयार। अब यहां पे हम थोड़ा सा जोश और ऐड कर रहे हैं। आखिर क्यों है पांच शौकिया पर्वतारोही ये सब करने को तैयार।
जानने, अब थोड़ा सा लो आ जाइए। जानने के लिए देखिए, अब तक फिल्माई गई सबसे मुश्किल चढ़ाइयों में से एक। जानने के लिए देखिए, अब तक फिल्माई गई सबसे मुश्किल चढ़ाइयों में से एक। एवरेस्ट, हद से आगे, हद से आगे। इस तरह लेके जाते हैं इसको। एक नई एक नई सीरीज शुरू हो रही है मंगलवार 14 नवंबर रात 10 बजे से। आइए करें अपनी, आइए आइए करें अपनी, आइए करें अपनी हद की आजमाइश। आइए करें आइए करें अपनी हद की आजमाइश। डिस्कवरी चैनल। ठीक है, अब इसको फास्ट पेस्ट करते हैं। एक बार मैं आपको पूरा टेक करके बताता हूं। एवरेस्ट की चढ़ाई कैसी लगती है? बिल्कुल ऐसी जैसे सिर्फ एक सांस भरकर चढ़नी पड़े सौ सीढ़ियां। ऊपर से गला देने वाली बर्फ, पानी की कमी और ठंड से जूझता शरीर। शायद मतिभ्रम भी हो जाए। आखिर क्यों है पांच शौकिया पर्वतारोही ये सब करने को तैयार? जानने के लिए देखिए अब तक फिल्माई गई सबसे मुश्किल चढ़ाइयों में से एक, एवरेस्ट, हद से आगे। एक नई सीरीज शुरू हो रही है मंगलवार 14 नवंबर रात 10 बजे से। आइए करें अपनी हद की आजमाइश। डिस्कवरी चैनल। अब इस तरह हमने इसको परफॉर्म करा। कल मैंने किसी का कमेंट पढ़ा था, अच्छा लगा कि आपने थोड़ा स्ट्रेस दिया है, वो सूट नहीं करा। तो आप, आप बिल्कुल आपका मैं व्यू पॉइंट, मतलब आई रिस्पेक्ट एवरीवन्स व्यूज़, क्योंकि यार देखो मेरा एक करने का स्टाइल हो सकता है, आपका करने का अलग स्टाइल हो सकता है, किसी भी एक स्क्रिप्ट को करने का बतेरे स्टाइल हो सकते हैं। तो ऐसा नहीं है कि अगर मैंने ये बताया तो यही स्टाइल है। इसको हम थोड़ा सा स्ट्रेस कम देते हुए एक नॉर्मल स्टाइल में करने की कोशिश करते हैं। एवरेस्ट की चढ़ाई, एवरेस्ट की चढ़ाई कैसी लगती है? बिल्कुल ऐसी जैसे सिर्फ एक सांस भरकर चढ़नी पड़े सौ सीढ़ियां। ऊपर से गला देने वाली बर्फ, पानी की कमी और ठंड से जूझता शरीर। शायद मतिभ्रम भी हो जाए। आखिर क्यों है पांच शौकिया पर्वतारोही ये सब करने को तैयार? जानने के लिए देखिए अब तक फिल्माई गई सबसे मुश्किल चढ़ाइयों में से एक, एवरेस्ट, हद से आगे। एक नई सीरीज शुरू हो रही है मंगलवार 14 नवंबर रात 10 बजे से। आइए करें अपनी हद की आजमाइश। डिस्कवरी चैनल। थोड़ा सा हमने जो जोश है उसको कम करा। अब देखिए स्क्रिप्ट ही ऐसी है कि इसमें हमें थोड़ा you know It's kind of motivational, inspirational, वो सब कुछ आ जाता है। तो उसमें ऐसी आवाज़ निकालना जाहिर है। अगर इसको हम नॉर्मल करेंगे तो वो सूट नहीं करेगा स्क्रिप्ट को। जैसे अगर हम और नॉर्मल हो जाएं, एवरेस्ट की चढ़ाई कैसी लगती है? बिल्कुल ऐसी जैसे सिर्फ एक सांस भरकर चढ़नी पड़े सौ सीढ़ियां। मतलब वो ना इम्पैक्ट उतना नहीं आ पाएगा। तो चलिए अब जो भी हमने रिकॉर्ड करा है उसको हम कंप्यूटर पर लेकर चलते हैं और एडिटिंग आपको सिखाते हैं कि एडिटिंग कैसे करनी है, म्यूजिक कैसे लगाना है।
मैं रिकॉर्डिंग अपने लैपटॉप में करता हूँ, पर एडिटिंग मैं अपने सिस्टम पे करता हूँ, थोड़ा सा हाथ बैठा हुआ है इसलिए यहाँ पे, वरना आपका जो माइक्रोफोन है आपने जिसमें रिकॉर्डिंग करी होगी वही दिखाएगा। अभी तो मैं जैसे ये बोल रहा हूँ वो माइक्रोफोन दिखा रहा है मेरा हेडसेट का। जब भी एडिटिंग मैंने आपको जैसे पहले भी सिखाई है, जब भी आप कुछ भी रिकॉर्ड करें तो हमेशा पहले पाँच से छः सेकंड कुछ नहीं बोलना, सिर्फ अपना Audacity में रिकॉर्डिंग ऑन करके साइलेंट रहना है, ताकि आपका जो सॉफ्टवेयर है ये इस पाँच से छः सेकंड में आपके कोई भी रूम नॉइज़ है या कोई कुछ भी एयर नॉइज़ है उसको पकड़ ले, उसको रिकॉर्ड कर ले। इसको भी ऐसे ही छोड़ दीजिए, आगे चलिए, जहाँ जहाँ पे आपको लगता है एरर है वहाँ पे हटाइएगा, क्योंकि आप बीच में गलती करते हैं या सांस लेते हैं उसकी आवाज़ें आती हैं, तो उसको हम एलिमिनेट करते हैं। अब मेरे साथ साथ आगे बढ़िए।
एवरेस्ट की चढ़ाई कैसी लगती है? बिल्कुल ऐसी जैसे सिर्फ एक सांस भरकर चढ़नी पड़े सौ सीढ़ियां।
अब जैसे ये सांस लेने की आवाज़ थी, इसको हटाना है तो आप दो चीज़ें कर सकते हैं, या तो इसको मतलब माउस से क्लिक करके ड्रैग करके बैक स्पेस दबाइए, ये हट जाएगा। वरना अगर आपको चाहिए कि अब चूंकि हम बैक स्पेस दबाते हैं तो ये पोर्शन कम हो जाता है, यानी हमारी ये जो आगे की रिकॉर्डिंग है ये इस तरफ इसके क्लोज आ जाती है। हम अगर चाहते हैं ऐसा ना हो तो हम क्या कर सकते हैं, वो पोर्शन सेलेक्ट करके जनरेट साइलेंस, देन ये ऑटोमेटिकली उसकी ड्यूरेशन पकड़ ली इसने, ओके। तो अब देखिए यहाँ पे उसने साइलेंस कर दी पर वो ट्रैक में कमी नहीं लाने दी, ठीक है, बिल्कुल साइलेंट है। पर हमें वो स्पेस हटानी है क्योंकि गैप बहुत लंबा है,
पड़े सौ सीढ़ियां। ऊपर से
काफ़ी लंबा लग रहा है, इसको थोड़ा कम करते हैं, यहाँ से हमने हटा दिया।
ऊपर से गला देने वाली बर्फ, पानी की कमी और ठंड से जूझता शरीर।
अब ये भी लंबा है तो इसको क्या करेंगे, इसको सिलेक्ट करेंगे। मैं एक हमेशा मैं क्या करता हूँ रिकॉर्डिंग में, मैं एक ना जनरल एरिया, जैसे इतना मैंने बिल्कुल साइलेंट कर दिया एरिया साइलेंस, और फिर उसको कॉपी कर लिया कंट्रोल सी से, ताकि मुझे कहीं पे भी वो ये साइलेंस करनी हो ना तो सीधा मैं इस पोर्शन को सेलेक्ट करूंगा, पेस्ट, तो ये पूरे एरिया में साइलेंस हो गई।
शायद मतिभ्रम भी हो जाए।
फिर से इस एरिया को करना है तो सेलेक्ट ऑल, मतलब इस एरिया को मैंने ड्रैग करके सेलेक्ट करा, कंट्रोल वी, यहाँ पे अब साइलेंट साइलेंस आ गई।
आखिर क्यों है शौकिया पर्वतारोही ये सब करने को तैयार? जानने के लिए देखिए अब तक फिल्माई गई सबसे मुश्किल चढ़ाइयों में से एक।
ये हटाना है तो सेलेक्ट इतना करा, कंट्रोल we,
एवरेस्ट हद से आगे। एक नई सीरीज शुरू हो रही है मंगलवार 14 नवंबर रात 10 बजे से। आइए करें हद की आजमाइश। डिस्कवरी चैनल।
ठीक है। अब यहाँ पे हम देख रहे हैं थोड़ा सा पीक हो गया, यानी कि एंड पे टच हो गया, यानी पीक हो रहा है। तो आप इस चीज़ का ध्यान रखिएगा कि ये पीक ना हो। इसको हम अभी खैर ठीक कर देंगे, बट नेचुरली पीक नहीं होना चाहिए, क्योंकि ठीक भी कर दोगे तो आवाज़ थोड़ी फट सकती है। अब ये हमने पहले फर्स्ट हमारा जो राउंड होता है उसमें हम अपनी गलतियां सब हटा देते हैं। अब इसकी हम एडिटिंग शुरू करेंगे और आगे। सबसे पहले आपको क्या करना है, ये जो हमने कहा था ना चार पाँच सेकंड छोड़ के रखने हैं, इसको सेलेक्ट करिए पूरा, इफेक्ट में जाइए, नॉइज रिडक्शन, ठीक है, फिर से बता रहा हूँ, ये पोर्शन सेलेक्ट करा खाली, इफेक्ट नॉइज रिडक्शन। स्टेप वन कहता है select a few seconds of just noise so Audacity knows what to filter out, then click get noise profile. तो ये फ्यू सेकेंड्स हम ऑलरेडी सेलेक्ट कर चुके हैं, इस पे क्लिक करना है आपको, गेट नॉइज प्रोफाइल। अब सिस्टम ने अपने माइंड में, अपने सॉफ्टवेयर में ये कैप्चर कर लिया है कि ये नॉइज थी। अब इसी के रेफरेंस से वो पूरे टेक में कहीं पे भी और नॉइज होगी उसको हटाएगा। कैसे? जस्ट इस स्टेप के तुरंत बाद आपको करना है सेलेक्ट ऑल। सेलेक्ट ऑल का शॉर्टकट क्या होता है? कंट्रोल ए। वापस से इफेक्ट में जाना है, वापस से नॉइज रिडक्शन में जाना है। अब आपको ये इस पे क्लिक नहीं करना, यहाँ पे जाना है। सेटिंग्स आप ये रख सकते हैं या आपके माइक के अकॉर्डिंग आप चेंज करना चाहे कर सकते हैं, और ओके पे क्लिक करना है। बस अब पूरा साइलेंस हो गया। ठीक है,
एवरेस्ट की चढ़ाई कैसे?
जो भी एयर नॉइज थी उसने हटा दी। अब सिर्फ मेरी कहीं सांस वांस की होगी इस पांच सेकंड में तो वो है, उसको हम ये पूरा सिलेक्ट करके बैक स्पेस दबाएंगे, हट गई। ठीक, अब नेक्स्ट स्टेप है कंट्रोल ए, इफेक्ट नॉर्मलाइज। ये टिक होना चाहिए, टिक होना चाहिए, minus one point zero, okay. Then next step effect compressor, आप ये सेटिंग्स रख सकते हैं माइनस बारह, माइनस चालीस, two is to one, zero point twenty, one point zero, और ये टिक होना चाहिए, ये अनटिक होना चाहिए, ओके। अब उसके बाद ये जो बहुत सारी वेव्स हैं जो टच हो रही हैं ऊपर नियरली, उनको हमें कम करना है, तो हम क्या करेंगे, इफेक्ट, ये हम याद रखिएगा सब कुछ सिलेक्टेड है, सेलेक्ट ऑल करा हुआ है मैंने।
हमने इसको लिमिट करना है अब। ओके, हमने पहले इसका नॉर्मलाइज करा, कंप्रेसर करा, फिर हम जाएंगे इसको लिमिट करना है। सॉफ्ट लिमिट पर रखिएगा, ये ऐसे माइनस थ्री टेन, ओके। अब आप इस पीक को देखिएगा, अगर यहाँ पे अगर आपका ध्यान है, ये पीक छोटी हो जाएगी। <clears throat> तो अब कुछ भी हमारा ट्रैक पीक नहीं कर रहा। ये मेरी जनरल एडिटिंग होती है, खत्म। बट चूंकि ये प्रोमो वॉइस है, थोड़ी सी और एडिटिंग करनी पड़ेगी हमें। अभी ये आपको सुनाता हूँ।
एवरेस्ट एवरेस्ट की चढ़ाई कैसी लगती है? बिल्कुल ऐसी जैसे सिर्फ एक सांस भरकर चढ़नी पड़े सौ सीढ़ियां।
अब इसमें और थोड़ा इफेक्ट डालते हैं। इफेक्ट में जाएंगे, फिल्टर कर्व होता है, मैनेज, थोड़ा सा हम बेस ऐड करेंगे, बेस बूस्ट, इसको थोड़ा सा कम कर लो ना, बहुत बेस ऐड कर देता है।
एवरेस्ट की चढ़ाई कैसी लगती है?
थोड़ा सा धुम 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 ऐड हुआ। अब फिल्टर कर्व पे वाप-, वापस जाएंगे, manage, factory presets, treble boost. तो बेस और ट्रेबल आपको थोड़ा सा ऐड करना होता है, इन दोनों को मैं थोड़ा थोड़ा कम कर देता हूँ। अब यानी कि जो एक खनक होती है आवाज़ में वो ऐड हो जाएगी,
एवरेस्ट की चढ़ाई कैसी लगती है?
थोड़ा सिबिलेंस आपको ज़्यादा सुनाई देगा। अगेन इस ये करने के बाद आपके पीक जो वेव्स हैं वो पीक कर सकती है। तो वापस आपको क्या करना है, लिमिटर, ओके। आप यहाँ पे भी ख़त्म कर सकते हैं, बट थोड़ा कुछ अलग इफेक्ट देना चाहते हैं तो आप इसमें इफेक्ट में जाके एको ऐड कर सकते हैं। डिले टाइम मैंने रखा है 0.08, डी के फैक्टर 0.1,
एवरेस्ट की चढ़ाई कैसी लगती है? बिल्कुल ऐसी जैसे सिर्फ एक सांस भरकर चढ़नी पड़े सौ सीढ़ियां।
कंट्रोल सेट कर रहा हूँ, एको हटा दिया। चाहो तो रिवर्ब भी ऐड कर सकते हो, रिवर्ब का मैं आपको अगली बार बताऊंगा, ज़रूरी मतलब ऐसा नहीं है कि वही ऐड करना है, तो रिवर्ब का भी आपको बताऊंगा। अब यहाँ पे हम जैसे हमारा ट्रैक रेडी है, इस पे हम म्यूजिक डालना चाहते हैं तो म्यूजिक डालते हैं। आप जाएंगे ट्रैक्स, ऐड न्यू, या आप, आप या तो इस तरह से जा सकते हैं mono track, else import audio, file में जाके इंपोर्ट ऑडियो। अब मैं ऑडियो इंपोर्ट करता हूँ। अब देखिए ये ऑडियो ऐड हो चुका है। इसको हम चलिए ऐसे ही रहने देते हैं। अब आप देख सकते हैं अगर मैं अभी इसको चलाऊंगा तो आपके कान में दर्द होगा क्योंकि म्यूजिक बहुत तेज़ है, आप इससे देख सकते हैं।
एवरेस्ट की चढ़ाई कैसी लगती है? बिल्कुल ऐ-
इसमें आपको आपका ऑडियो तो सुनाई ही नहीं देगा, वोकल सुनाई नहीं देंगे। तो इसको क्लिक करना है, इस वाले ट्रैक को क्लिक करना है, इफेक्ट एम्पलीफाई में जाके अब आपको माइनस करना है, जैसे माइनस टेन, ये पतली हो गई। अब इसको सुन के देखिए, ठीक है और कम करना है,
एवरेस्ट की चढ़ाई कैसी लगती है? बिल्कुल ऐसी जैसे सिर्फ एक सांस।
अभी भी ज़्यादा है। इफेक्ट में जाएंगे, एम्पलीफाई माइनस टेन एक और करते हैं,
एवरेस्ट की चढ़ाई कैसी लगती है? बिल्कुल।
थोड़ा ज़्यादा कम हो गया। अब एम्पलीफाई में जाके ये देखिए, ये दिखा रहा है मैक्सिमम उन्नीस या बीस आप बढ़ा सकते हैं, नहीं हम सिर्फ तीन चार बढ़ाना चाहते हैं, चार बढ़ा दिया।
एवरेस्ट की चढ़ाई कैसी लगती है? बिल्कुल ऐसी जैसे सिर्फ एक सांस भरकर चढ़नी पड़े सौ सीढ़ियां। ऊपर से गला देने वाली बर्फ, पानी की कमी और ठंड से जूझता शरीर।
इसको पूरा करने के बाद आप यहाँ देखेंगे ट्रैक आपका वोकल खत्म हो जाएंगे, फिर भी म्यूजिक चल रहा है।
डिस्कवरी चैनल
हमें तो ये रिक्वायर्ड, अब हमें इतना सारा रिक्वायर्ड नहीं है, तो आप क्या करेंगे, ये पूरा पोर्शन आप सेलेक्ट करेंगे, बैक स्पेस हटा दिया। अब आप चीज़ एक चीज़ नोटिस करेंगे, जब आपका ये ट्रैक खत्म हो रहा होगा तो बिल्कुल एब्रप्टली आपका म्यूजिक खत्म होगा।
अपनी हद अपनी हद की आजमाइश। डिस्कवरी चैनल
हमें ऐसा नहीं चाहिए, तो हम क्या करेंगे, हम ये पूरा एंड जहाँ पे एंड खत्म हो रहा है ना, लगभग इतना पोर्शन सेलेक्ट करेंगे, इफेक्ट फेड आउट। अब यानी आपका धीरे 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 म्यूजिक यहाँ पे खत्म होगा। यहाँ से सुनते हैं,
मंगलवार 14 नवंबर रात 10 बजे से आइए करें अपनी हद की आजमाइश। डिस्कवरी चैनल।
बस अब स्मूथली इसको खत्म हुआ। जब आपने ये सब edit कर लिया, वैसे तो हमारा गाना बहुत इजीली स्टार्ट हुआ था, अगर वो भी नहीं होता तो आप ये सेलेक्ट करके फेड इन कर सकते हैं। स्टार्ट में करना है तो फेड इन, एंड में करना है तो फेड आउट। अब सेलेक्ट ऑल करिए, control A, file, export, export selected audio, ठीक है। Then ये पूछेगा कहाँ पे आपको एक्सपोर्ट करना है, आप वो डेस्टिनेशन टाइप करिए, नाम टाइप करिए, एम पी थ्री करिए और इसको एक्सपोर्ट कर दीजिए। Yes, your tracks will be mixed down and exported as one stereo file. Okay, अब हमारा ये ट्रैक बन चुका है।
तो कैसी लगी आपको वो एडिटिंग, नीचे कमेंट करके बताइए। आपने आज कुछ नया सीखा है ये भी कमेंट करके बताइएगा। किस बारे में और आप जानना चाहते हैं बताइए, बताइए, सब कुछ आप नीचे कमेंट कर सकते हैं। अगर आपको मेरी ये मेहनत अच्छी लगी हो तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं अगर आप अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं करा तो। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए आप क्या करिए, मुझे मेरे इंस्टाग्राम चैनल पर फॉलो करिएगा, पेज पर फॉलो करिए। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक take care, stay safe, bye bye and keep practicing.